दोस्तों, elementary के geometry का आखिरी का पार्ट आज हम देखने वाले हैं, inscribing circles. Question number 17, to inscribe a circle in a triangle. प्रश्न क्रमांक 17, दिलेल्या त्रिकोणात वर्तुळ अंतर्लिखित करणे। Side 6 centimetre, 7 centimetre and 8 centimetre. दोस्तों, अब सबसे पहले 8 सेंटीमीटर का लाइन हमें यहाँ पर बनाना है। फिर उसके बाद राउंडर में 6 सेंटीमीटर डिस्टेंस लेके आर्क बनाना है। फिर 7 सेंटीमीटर डिस्टेंस लेकर दूसरे साइड से आर्क बनाना है। अब दोनों को जोड़ने के लिए वहाँ पर जो हमें पॉइंट मिला है वहाँ पर ये दोनों लाइन हमें जोड़नी है, जिससे यहाँ पर हमें जो triangle, जो डिस्टेंस का हमें दिया गया है वो डिस्टेंस का triangle हमने बनाया। अब दोनों एंगल पे आर्क बना के इन दोनों एंगल को हमें बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने के लिए अंदाजे से आर्क हमने बनाया और जो पॉइंट हमें मिले वहाँ से हमने सामने आने वाली साइड पे आर्क बनाए। अब ये दो पॉइंट हमें मिले हैं, इन दोनों पॉइंट को हमें जोड़ना है। इससे ये जो एंगल है ये दो एंगल बाइसेक्ट हो जाएंगे। जब ये एंगल अभी हमने बाइसेक्ट किया तो अब यहाँ पर हमें जो पॉइंट मिला वहाँ से नीचे की साइड जो हमारी आ रही है 8 सेंटीमीटर की, उसके ऊपर हमने आर्क बनाया। अब हमें ये दो पॉइंट मिले। अब ये दोनों पॉइंट से अंदाजे से डिस्टेंस लेकर नीचे की साइड में आर्क बनाना है। अब इस तरह आर्क बनाने के बाद ये जो पॉइंट हमें मिला है इस पॉइंट को और जो सेंटर में हमें पॉइंट मिला है उसे एक दूसरे से जोड़ना है। अब ये हमें मिल गया रेडियस ऑफ अ सर्कल। ये रे-, इतना ये सर्कल जो डिस्टेंस है ये, ये डिस्टेंस लेकर अब हमें सर्कल बनाना है। सर्कल बनाने से पहले जो डिस्टेंस हम ले रहे हैं तो बराबर ये तीनों साइड में टच करता है या नहीं चेक करके फिर आपको ये सर्कल बनाना है। अब डायग्राम के सभी पॉइंट्स को नाम देना है। उसी के साथ जो जो डिस्टेंस हमने साइड के लिए लिया है तो वो डिस्टेंस भी हमें वहाँ पर लिखना है। इससे अपना डायग्राम और ज़्यादा अच्छा होता है, जिससे हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा बनता है। इस तरह हमारा ये डायग्राम परफेक्टली तैयार हो गया।
अब क्वेश्चन नंबर 18, to inscribe a circle in a Square. प्रश्न क्रमांक 18, दिलेल्या चौकोनात वर्तुळ अंतर्लिखित करणे। साइड 6 सेंटीमीटर। सबसे पहले हमें एक लाइन बनानी है। अब यहाँ पर ये 6 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे उसे मार्क करना है। आपने देखा यहाँ पर साइड में हमने थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा लिया था। अब ये जो आर्क है, अब हमने यहाँ पर आर्क बनाया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें परपेंडिकुलर बनाना है। और ये दोनों पॉइंट जो हमें मिले वहाँ से हम लोग ने दोनों साइड से आर्क बनाया। फिर ये जो पॉइंट हमें मिला इस पॉइंट को हमने जोड़ दिया, जिससे हमें Square की एक दूसरी साइड मिल गई। अब ए बी, ये जो एक साइड है तो उसका डिस्टेंस लेकर ए पे रख के हमें जो लाइन हमने बनाई है उसके ऊपर आर्क बनाना है। फिर जो पॉइंट मिला वो लेके दूसरी साइड में आर्क बनाना है। अब बी पॉइंट पे रख के ऊपर आए हुए आर्क, आर्क पे आर्क बनाना है। फिर ये जो पॉइंट हमें मिला है इसे दोनों साइड से जोड़ना है। इस तरह हमारा ये Square तैयार हो गया। अब ये जो एंगल है, इन एंगल को हमें जोड़ना है। Square के दोनों एंगल जब हम जोड़ते हैं तो उसके दोनों डायगोनल सेम होते हैं। अब ये जो सेंटर पॉइंट हमें यहाँ पर मिला है वो लेकर नीचे की जो ए बी साइड है उसके ऊपर हम एक आर्क बनाते हैं। ये आर्क बनाने के बाद यहाँ पर हमें दो पॉइंट मिले हैं। इन दोनों पॉइंट से नीचे की साइड में हमें आर्क बनाना है, जिससे हमें जो सर्कल बनाना है उसका रेडियस हमें मिलेगा। अब ये जो पॉइंट हमें मिला है सेंटर पॉइंट से इसे जोड़ना है। अब यहाँ पर हमें ये मिल गया रेडियस। अब ये रेडियस लेकर हमें सर्कल बनाना है। सर्कल बनाने से पहले चेक कर लो कि वो बराबर चारों साइड को टच कर रहा है या नहीं। अगर कुछ गलती है तो उसे करेक्ट करो और फिर से प्रॉपरली डायग्राम तैयार करो। अगर आपका एक एम एम का भी अगर फ़र्क गिरता है तो भी डायग्राम प्रॉपरली नहीं आता है। इसलिए geometry की sums करते समय हर जगह पे एक एक एम एम का जो डिस्टेंस है वो प्रॉपर तरीके से आपको लेना है। इस तरह अपना ये डायग्राम तैयार हो गया।